हेलो दोस्तों, मैं रितु तोमर स्वागत करती हूँ आपका आपके इस अपने YouTube channel all time classes Saharanpur पर। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपने घर पर स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। और आपकी तैयारी को और मजबूत करने के लिए मैं आज फिर एक नया टॉपिक लेके आई हूँ जिसका नाम है तद्भव एवं तत्सम। ठीक है दोस्तों, तो चलो आज स्टार्ट करते हैं तद्भव एवं तत्सम। ठीक है, इससे पहले मैंने आपको दो टॉपिक करा दिए हैं, एक समास और एक संधि। ठीक है, तो आज तीसरा टॉपिक है तद्भव एवं तत्सम। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि तद्भव और तत्सम है क्या। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों आपको ये पता होना चाहिए कि शब्द किसे कहते हैं। तो शब्द किसे कहते हैं? शब्द होता है कि वर्णों के समूह से जो सार्थक मीनिंगफुल जो वर्ड होता है, मतलब उसे ही शब्द कहते हैं। ठीक है, तो शब्दों में भी भेद होता है। ठीक है, तो शब्द शब्दों में भेद किस किस प्रकार होता है? एक बनावट के आधार पर, एक होता है उत्पत्ति के आधार पर। ठीक है, तो सबसे पहले शब्द भेद ही लिख लेते हैं। शब्द भेद, ठीक है, तो शब्द भेद किसके आधार पर? सबसे पहले देख लेते हैं बनावट के आधार पर। बनावट के आधार पर, ठीक है, तो बनावट के आधार पर शब्द भेद कितने प्रकार के हैं? वो है थ्री। कितने प्रकार के हैं? तीन प्रकार के। एक रूढ़ शब्द, दूसरा यौगिक और तीसरा है योग रूढ़। योग रूढ़। ठीक है, अब देख लेते हैं कि उत्पत्ति के आधार पर कितने प्रकार के हैं। उत्पत्ति के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं? उत्पत्ति के आधार पर होते हैं वो पांच प्रकार के। एक तत्सम, ठीक है, दूसरा तद्भव, तद्भव, ठीक है, तीसरा देशज, फोर्थ विदेशी और फिफ्थ संकर। ठीक है, तो समझ आया। शब्द भेद के आधार पर अगर देखते हैं तो रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। और अगर आपसे उत्पत्ति के आधार पर पूछता है तो उत्पत्ति के आधार पर कितने प्रकार के? तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी और संकर, पांच प्रकार के। और जो हमारे तत्सम है, तत्सम भी दो दो प्रकार के शब्द होते हैं। एक वो जिसे हम नॉर्मली अपनी यूज कर लेते हैं परंपरागत, जो सब संस्कृत से लिए गए, ठीक है, और एक जो हम हमने खुद बना रखे, ठीक है। तो यानी कि एक हो गए कौन से, सॉरी, परंपरागत, परंपरागत, ठीक है, तत्सम और दूसरे निर्मित, ठीक है। तो परंपरागत किसे बोलते हैं? परंपरा परंपरागत कौन से होते हैं तत्सम? जो शब्द संस्कृत वाङ्मय में उपलब्ध है वे परंपरागत तत्सम कहे जाते हैं, ठीक है। और निर्मित जो शब्द नए विचार या व्यापार मतलब अभिव्यक्त करने के लिए संस्कृत में व्याकरण के अनुसार समय समय पर बना लेंगे। जैसे कि थे तो संस्कृत के शब्द, लेकिन हम सदियों से बोलते चालते आ रहे हैं ना, तो तो उसमें हमारे बोलने की वजह से जो शब्दों में फेरबदल हो गया, ठीक है, जो नए नए शब्द बनते चले गए वो निर्मित तत्सम शब्द है, ठीक है दोस्तों। तो चलो देख लेते हैं कि तत्सम किसे कहते हैं। तो तत्सम शब्द कैसे होते हैं? तत्सम, तत्सम शब्द, तो सबसे पहले तत्सम शब्द देखते हैं। तो तत्सम शब्द कैसा है? तत्सम शब्द दो शब्दों से मिलकर बना होता है। क्या? तत्सम, एक मिनट, हम्म, तो ठीक है दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं तत्सम शब्द को। तो तत्सम शब्द क्या है? तो तत्सम शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, तत् प्लस सम, तत् प्लस सम अर्थात उसके समान, जिसका अर्थ है उसके समान, ठीक है। तो हिंदी में बहुत से शब्द संस्कृत से सीधे आ गए हैं और आज भी संस्कृत के मूल शब्द की ही बातें हिंदी में प्रयुक्त होते हैं। इन्हीं शब्दों को हम क्या बोलते हैं? तत्सम बोलते हैं। जो बहुत सारे वर्ड हैं जो संस्कृत के हैं लेकिन बोलते हम उन्हें हिंदी में हैं, ठीक है। तो जैसे कि एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे जैसे धन, धन जो है हमारा संस्कृत का शब्द है लेकिन हम यूज करते हैं हिंदी में। नारी, जलज, सर्वदा, ठीक है, जैसे सीमा हो गया, सीमा, राष्ट्र, रवि, रवि, ठीक है। और भी बहुत सारे शब्द हैं, ठीक है, जैसे सौंदर्य, जैसे सौंदर्य हो गया, और भाई गौरव, गौरव भी संस्कृत का ही शब्द है लेकिन हम यूज किस में करते हैं? हिंदी में, ठीक है। तो तत्सम शब्द कैसे हैं? वो शब्द जो संस्कृत भाषा से लिए गए हैं और हिंदी भाषा में बोलते वक्त हम यूज करते हैं, ठीक है, वही है हमारे क्या? तत्सम शब्द, ठीक है दोस्तों। तो चलो अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्या है हमारे तद्भव, ठीक है दोस्तों। तो अब देख लेते हैं तद्भव शब्द।
तो तद्भव क्या है, सबसे पहले तद्भव देखते हैं। अब तत्सम का पता चल गया, तत्सम वो है जो संस्कृत के शब्द है लेकिन हम उन्हें यूज करते हैं हिंदी में, ठीक है। और अब देखते हैं तद्भव। तो ठीक है दोस्तों, तद्भव शब्द क्या है चलो देख लेते हैं। तद्भव का अर्थ है उससे होना, अर्थात वे शब्द जो स्रोत यानी कि हिंदी जिससे ली गई है, ठीक है, स्रोत भाषा के शब्दों से विकसित हुई है। चूँकि ये शब्द संस्कृत से चलकर पहले पाली यानी कि संस्कृत से पहले चलकर पाली में आए, फिर पाली से प्राकृत, प्राकृत से अपभ्रंश से होते हुए हिंदी तक पहुँचे हैं, ठीक है। अतः इनके स्वरूप में परिवर्तन आ गया है। जैसे दही को हम क्या, हम आज जो दही बोलते हैं वो दधी शब्द से लिया गया है, ठीक है। जो कान्हा शब्द है वो कृष्ण शब्द से लिया गया है, ठीक है। इसका मतलब है कि ये सब जो है दूसरी भाषा से विकसित होकर आए, ठीक है। तो ऐसे ही शब्दों को तद्भव कहा जाता है। तद्भव किसे कहते हैं? जो शब्द कई भाषाओं से होके गुजरे, ठीक है, हिंदी में आए, ठीक है। तो जैसे कि संस्कृत से पहले पाली में, पाली से प्राकृत, प्राकृत से अपभ्रंश और अपभ्रंश से होकर फिर हिंदी तक पहुँचे और आते आते उनमें बहुत सारे चेंजेस आ गए, ठीक है। तो वही शब्द है हमारे तद्भव शब्द, ठीक है दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, चलो देख लेते हैं तद्भव और तत्सम। ये स्लाइड मैंने पहले लिखी हुई थी क्योंकि फिर उसमें लिखने में ज़्यादा समय लग जाता है, ठीक है। तो आपको पता चल गया होगा कि तत्सम कौन से शब्द है। तत्सम वो है जो संस्कृत भाषा से सीधे आए, ठीक है। और तद्भव कौन से हैं? जो कई सारी भाषाओं से होके आए हुए, ठीक है, और होके आते आते उनमें अब बदलाव आ गया, ठीक है। तो सबसे पहले तद्भव सोना है, तो सोना का तत्सम शब्द क्या है? सवर्ण, ठीक है। सोलह तद्भव शब्द है, तत्सम शब्द है षोडश। कुची कुर्चिका, मयूर का मोर, पिय का प्रिय, किवाड़ का कपाट, चार का चतुर्थ, सलाई का सलाका, कान का कर्ण, खेत का क्षेत्र, घर का ग्रह, गाय का तत्सम शब्द क्या है? गौ, पत्ता का पत्र, हाथ का हस्त, अंधेरा का अंधकार और भभूत का विभूति, कपड़ा का करपट। और हाँ दोस्तों, ये सब जो शब्द मैंने यहाँ लिए हैं तद्भव और तत्सम, ये सारे मोस्ट है और किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो और देख लेते हैं तद्भव और तत्सम शब्द ही, क्योंकि आपके एग्जाम में आते हैं, इसलिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा तद्भव और तत्सम शब्द याद रख करने चाहिए, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं। तो तद्भव शब्द तत्सम, ठीक है। तो गधे का तत्सम शब्द क्या है? गर्दभ। पंख का पक्ष, पीठ का पृष्ठ, निडर का निडर, हल्दी का हरिद्रा, कबूतर का कपोत, बारात का वरयात्रा, मिट्टी का मृत्तिका, ढीठ का दृष्टि, कपूर का कर्पूर, कोयल का कोकिला, सिंह का श्रृंग, दिठी का दृष्टि, भंवरा का भ्रमर, चूरन का चूर्ण। ठीक है दोस्तों, तो कुछ ये हैं। तो चलो और देख लेते हैं अब नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है हमारा। ठीक है, तो नेक्स्ट शब्द है हमारे देशज शब्द। ठीक है दोस्तों, तो देशज शब्द, देशज शब्द किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जो अनादिकाल से बोलचाल में व्यवहृत होते आए हैं और जिनकी व्युत्पत्ति व्याकरण लभ्य नहीं है। इसका मतलब यह है कि ऐसे शब्द जो बहुत ज़्यादा टाइम से यूज होते आ रहे हैं, लेकिन वो ना तो संस्कृत से ले गए, ठीक है, ना किसी और शब्द भाषा से ले गए, बस कुछ शब्दों में हेर फेर हो रखा है। ठीक है, मैक्सिमम गांव वाले क्षेत्रों में ऐसे ही शब्द बोले जाते हैं। ठीक है, तो ये तो वैसे भी आप देखते ही पहचान लो कि ये देशज शब्द है या विदेशज शब्द है। ठीक है, तो कुछ एग्जाम्पल ले रखे मैंने यहाँ देशज शब्द के। तो जैसे कि अधाना, अंगोरी, अंगोला, अच्छा, आँख मिचोनी, जड़ावार, अलट पलट, जैसे यूज कर लेते हैं ना हम, अलट पलट के दिखा दे भाई, ओखली, उमड़, उब, मेरे तो मन उब गया। ठीक है, लुका लुकी, ओसना, कबाड़, जैसे कबाड़ यूज कर लेना, कूड़े की जगह कबाड़ यूज कर लेते हैं, कबाड़, कंद, खट्टा, खटीका, खड्डा, गड्ढा, खली, खाई, खूट, खोट, गुच्छा, ठीक है, गोती नहीं गोली, गोबर, छाल, छल्ली, चेला, छिनरा। ठीक है, तो ये शब्द ऐसे, सारे शब्द ऐसे हैं, ठीक है दोस्तों, जो बस बोलचाल में यूज करते हैं हम, बाकी ना तो इनका संस्कृत में कोई, संस्कृत से मतलब कुछ भी इनका मतलब नहीं है, ना ही किसी और उससे आए हैं। ठीक है, तो देसी शब्द ऐसे हैं जो हम गांव में या फिर आमतौर पर बोलने के लिए यूज़ करते हैं। ठीक है, तो मेरा मतलब है कहने का ये कि ये जितने भी शब्द मैंने यहाँ लिखे हुए हैं, ठीक है, तो अगर आप इन्हें ध्यान से देखोगे तो सभी का जो मीनिंग है वो परिवेश देसी है। ठीक है, जो देसी अपनी भाषा होती है ना, जो देसी यूज करते हैं हम, ठीक है, तो ये जितने भी शब्द हैं, ठीक है, ये सिचुएशंस के अकॉर्डिंग जिस वातावरण में है, मतलब यू रहते हैं हम, ठीक है, तो उसी वातावरण के, उसी वातावरण में चलते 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 जो भी इनमें चेंज हो गया, ठीक है, वही शब्द है हमारे कौन से, देसी, देशज शब्द। देशज शब्द का मतलब यानी कि जो देसी लोग यूज करते हैं, ठीक है, देसी लोग मतलब जो गांव में रहते हैं। ठीक है, चलो दोस्तों, तो नेक्स्ट देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट है, अगला है हमारा कौन सा, विदेशी। ठीक है, विदेशी शब्द। तो ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है हमारा विदेशी शब्द। तो विदेशी शब्द कौन से है, बस मतलब हिंदी भाषा को छोड़ के बाकी जो भी शब्द जैसे कि उर्दू, फारसी, अरबी या फिर अंग्रेजी, ठीक है, जो अदर्स भाषाओं से लिए गए हैं वही शब्द हमारे विदेशी शब्द कहलाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों तो अब देख लेते हैं अरबी शब्द। तो अरबी शब्द कौन कौन से, जैसे अकल, अजब, अजीब, अल्लाह, अदा, आदत, आदमी, आखिर, आसार, ठीक है, इलाज, इनाम, एहसान हो गया, ठीक है, एक एहसान हो गया, कसरत हो गया, कसरत भी आपका विदेशी शब्द है, ठीक है, किला हो गया, ठीक है, अरबी भाषा का शब्द है ये, ठीक है, यानी कि विदेशी शब्द है, ठीक है, नकल हो गया, जैसे नकल, तकाजा, ठीक है, तुर्की, ठीक है, तजुर्बा, लेकिन हम यूज़ तो करते हैं ना, दान, ठीक है, दावत, दावत भी आपका विदेशी शब्द है, कौन सा शब्द है और अरबी, ठीक है, मवाद हो गया, मवाद, मदद, मदद भी आपका अरबी शब्द है, ठीक है, विदेशी भाषा से लिया गया, नशा, नशा हो गया, और जैसे मिसाल, मिसाल बोल देते हैं, मिसाल, मजबूर, ठीक है, मजबूर हो गया, वारिश हो गया, वारिश हो गया, हक हो गया, ठीक है, हद हो गया। और ठीक है दोस्तों, और भी है, बाकी मैंने लिखे नहीं है, लेकिन बस ये बताना था कि अरबी शब्द, कुछ अरबी शब्द है, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं फ़ारसी शब्द कौन से दोस्तों, अब देखते हैं फ़ारसी शब्द। फ़ारसी शब्द कौन कौन से हैं, फ़ारसी, ठीक है, तो फ़ारसी शब्द कौन कौन से हैं देख लेते हैं। जैसे अफसोस, अफसोस, ठीक है, आतिशबाजी, आतिशबाजी, ठीक है, आतिशबाजी हो गया, आबरू, ठीक है, आबरू, ठीक है, आबरू हो गया, गरम हो गया आपका, और भाई गुलबंद हो गया, गुलबंद, खामोश, ठीक है, खामोश हो गया, कबूतर हो गया, ठीक है, जंग, गल्ला, जहर, ठीक है, जहर हो गया, और जोश, जोश भी आपका फारसी शब्द है, तबाह हो गया, तबाह, तरकश, तरकश हो गया, तमाशा हो गया, तमाशा तो मैक्सिमम आपने एग्ज़ाम में भी देखा होगा, ताक हो गया, ताज़ा, तीर, और भाई कमीना, और जैसे कि चाशनी, चाशनी शब्द हो गया एक, और भाई गुलाब, गुलाब शब्द भी आपका फारसी भाषा से है, यानी कि विदेशी शब्द है, और आफत, आफत हो गया, और भाई आफत, चादर, जैसे चादर ले लिया, ठीक है। और भाई जान हो गया, जान, और दंगल, जैसे कि दंगल, दीवार, दीवार भी आपका फारसी दूसरी भाषा से लिया गया है, लेकिन यूज़ तो हम अपनी ही भाषा में करते हैं ना, ठीक है। और भाई देहात, दवा, ठीक है, दिल, दिल भी, और भाई नापसंद, नापसंद, और सरदार आदि, ठीक है। तो ये सब कौन से हैं? फारसी भाषा से लिए गए हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट पुर्तगाली शब्द, कौन से? पुर्तगाली शब्द, पुर्तगाली शब्द, पुर्तगाली शब्द। तो पुर्तगाली शब्द कौन कौन से हैं दोस्तों? जैसे अलकतरा, आलपिन, अलमारी, बाल्टी, फीता, तंबाकू। तो कौन कौन से हैं? अलकतरा, अलकतरा, ठीक है। और आलपिन, आलपिन, ठीक है। अलमारी, अलमारी, ठीक है दोस्तों। और बाल्टी हो गया हमारा, जैसे कि बाल्टी, एक फीता, फीता हमारा कौन सा शब्द है? विदेशी शब्द है, और कौन सी भाषा से लिया गया? क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में ये भी आ जाता है कि फीता शब्द किस भाषा से लिया गया है, ठीक है। वहाँ पे ये ना देख करके, मतलब विदेशी शब्द ना लिख करके, जैसे तुर्की शब्द लिख दे, अरबी शब्द लिख दे या फारसी, तो ये कौन सा है? फीता शब्द पुर्तगाली शब्द, ठीक है। और भाई तंबाकू, तंबाकू, ठीक है, ये पुर्तगाली शब्द है, ठीक है दोस्तों। तो एक और देख लेते हैं, नेक्स्ट देख लेते हैं हम तुर्की। कौन से शब्द? तुर्की शब्द, ठीक है। क्योंकि ये मैं इसलिए बता रही हूँ, वैसे तो मैं सारे विदेशी भाषा में भी लिखवा सकती थी, है तो ये सब विदेशी ही, क्योंकि दूसरी भाषा से लिए गए हैं, ठीक है। लेकिन कभी-कभी एग्जाम में ये आ जाता है कि नीचे दिए गए शब्दों में से बताइए कि यह किस भाषा से लिया गया है, जैसे तुर्की से, तुर्की शब्द है, पुर्तगाली शब्द है या फिर फारसी है, ठीक है। तो ऐसे आ जाते हैं, इसलिए मैं ये आपको लिखवा रही हूँ। तो जैसे उर्दू हो गया, तुर्की भाषा में उर्दू, और भाई कजाक, काबू, काबू हो गया। और जैसे काबू, काबू के बाद कालीन, कालीन, कालीन शब्द आपका तुर्की भाषा से लिया गया। और कुली, ठीक है, कुली हो गया। कुर्की, कुर्की। और भाई कैंची, कैंची शब्द हो गया। चकमक, चकमक हो गया। और चमच, चमचा यूज कर लेते हैं ना हम, चमचा, चिक, जुगुल, ठीक है। और चेचक, चेचक हो गया, जालिम हो गया, चेचक हो गया, जालिम हो गया, तमगा, लोप हो गया, आपका बहादुर शब्द हो गया, बहादुर, बेगम शब्द हो गया, बेगम, मुगल शब्द हो गया, मुगल तो थे भी तुर्की ही, ठीक है। लफंगा, ठीक है, तो ये हो गया लफंगा शब्द, ठीक है, लफंगा। तो ये जो शब्द थे, तो ये थे हमारे कौन से, तुर्की शब्द, ठीक है दोस्तों। तो अब देख लेते हैं संकर। संकर शब्द का मतलब जो मिश्रित है, ठीक है, संकर शब्द। तो कौन से शब्द देखने अब, शंकर। शंकर का मतलब क्या होता है, ऐसे शब्द जो दो भाषाओं से मिलके बने हुए, यानी कि अर्थात मिश्रित, जो दो भाषा से मिलके बने हुए। जैसे कि कुछ शब्द ऐसे हैं जो संस्कृत और हिंदी से मिलके बने हुए, ठीक है, जैसे कि संस्कृत और हिंदी के शब्द, तो वो कौन कौन से हैं, वो है जैसे कि उपबोली, उपबोली या फिर भोजन गाड़ी। भोजन संस्कृत का शब्द है और गाड़ी हिंदी का शब्द है, ठीक है। उपबोली, भोजन, गाड़ी। रात्रि, रात्रि कैसा है हमारा, संस्कृत का शब्द है। और रात्रि उड़ान क्या है, उड़ान हमारा कौन सा शब्द है, उड़ान हमारा हिंदी का शब्द है, ठीक है। तो ऐसे शब्द जो दो भाषाओं से मिलके बने हुए, ठीक है, उन्हें क्या बोलते हैं, संकर। नेक्स्ट देख लेते हैं कुछ ऐसे हैं जो संस्कृत और संस्कृत और फारसी से मिलके बने हुए, फारसी से, ठीक है। संस्कृत और फारसी से कौन से शब्द हैं, जैसे विज्ञापनबाजी, जैसे विज्ञापनबाजी, विज्ञापनबाजी, ठीक है। छायादार, छायादार। और भाई लोकशाही, लोकशाही। ठीक है दोस्तों, तो ये शब्द ऐसे हैं जो संस्कृत और फारसी, ठीक है, और आपको देखते ही पता चल भी रहा होगा कि ये कौन से शब्द है, संकर, क्योंकि दो भाषाओं से मिलके बने हुए हैं। ठीक है, तो एक और देख लेते हैं जो अरब और हिंदी से मिलके बने हुए। ठीक है, अरब और हिंदी भाषा से, अरबी भाषा और हिंदी, जैसे अखबार वाला, अखबार वाला, ठीक है, अजायब घर, अजायब घर, और भाई आम चुनाव, आम चुनाव, हवा चक्की, हवा चक्की हो गई, और मालगाड़ी, मालगाड़ी होगी, और भाई किताब घर, किताब घर, किताब घर हो गया, कलम चोर, कलम चोर हो गया, ठीक है, आदि। ठीक है, और भाषा के देख लेते हैं, जैसे कुछ ऐसे हैं जो तुर्की और हिंदी के हैं, तुर्की और हिंदी के, तुर्की और हिंदी के शब्द, जैसे तोप गाड़ी, तोप गाड़ी, और भाई तोप गाड़ी, तोप तलवार, तोप तलवार हो गया। ठीक है दोस्तों, और देख लेते हैं जैसे अरबी और अरबी फारसी, अरबी और फारसी, अरबी और फारसी शब्द, अरबी और फारसी, जैसे अकलमंद हो गया, गोताखोर, तहसीलदार, फिजूल खर्च आदि, जैसे अकलमंद, ठीक है, अकलमंद हो गया, और गोताखोर, गोताखोर, अकलमंद, गोताखोर, तहसीलदार, तहसीलदार, तहसीलदार हो गया, ठीक है, फिजूल खर्च, फिजूल खर्च आदि। ठीक है, और और ले लेते हैं, जैसे ये कौन से थे, तुर्की हिंदी, अरबी फारसी हो गए, अब हिंदी फारसी ले लेते हैं। ठीक है, हिंदी फारसी है, ये कौन से शब्द, संकर। या फिर ऐसे भी पूछ लेते हैं ना कि ये बताइए कि निम्न में से नीचे दिए गए शब्द कौन से हैं, संकर में से कौन से है, हिंदी फारसी है, अंग्रेजी हिंदी है, अरबी फारसी है, कौन से है। ठीक है, तो देख लेते हैं, जैसे कटोरदान, कटोरदान, चमकदार, ठीक है, मसालेदार, मसालेदार, और किराएदार, किराएदार हो गया आपका। छापा खा आ, हिंदी फारसी ना, हाँ हाँ छापा खाना, ये भी यूज ठीक है। छापा खाना, छापा खाना, थानेदार, पंचायतनामा, ठीक है, थानेदार और पंचायतनामा, ठीक है। चलो नेक्स्ट और देख लेते हैं। और है जैसे अंग्रेजी हिंदी दोनों के यूज यूज करते हैं ना, अंग्रेजी और हिंदी, जो अंग्रेजी और हिंदी से मिलके बने हुए वो कौन कौन से है? तो वो है जैसे टिकट घर, डबल रोटी, रेलगाड़ी। जैसे टिकट घर, टिकट घर, डबल रोटी, डबल रोटी, डबल रोटी, रेलगाड़ी हो गया। तो रेलगाड़ी भी हमारा जो शब्द है वो अंग्रेजी और हिंदी दोनों से मिलके बना हुआ। अलार्म घड़ी, आपका अलार्म घड़ी हो गया। और यही सिनेमा घर, सिनेमा घर, ठीक है। और भाई जैसे रेलवे, रेलवे भाड़ा, पुलिस चौकी, पुलिस चौकी, डाकघर, डाकघर, ठीक है। तो ये सब कैसे है, ये अंग्रेजी और हिंदी के हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं, ये तो अंग्रेजी और हिंदी के, अब हिंदी और अंग्रेजी के देख लेते हैं। अंग्रेजी का मतलब जो स्टार्टिंग का है वो अंग्रेजी है, ठीक है, और जो लास्ट का है वो हिंदी है। अब देख लेते हैं हिंदी और कौन सा, ये वाला कलर, ठीक है, हिंदी और अंग्रेजी के, हिंदी और अंग्रेजी के जैसे कपड़ा मील, देख लिया होगा आपने, कपड़ा हिंदी का है और मील इंग्लिश का है, ठीक है। जांच मशीन, जांच मशीन, मशीन शब्द इंग्लिश का है। कभी आप ये देख लो कि नहीं भाई ये तो अंग्रेजी और हिंदी दोनों ही है, ठीक है। अंग्रेजी और हिंदी से जो मिलके बने हुए वो अलग है, यानी कि उसमें अंग्रेजी स्टार्टिंग में होगा और हिंदी वाला लास्ट का होगा। जो हिंदी और अंग्रेजी का है उसमें हिंदी वाला शब्द स्टार्टिंग का होगा और अंग्रेजी वाला शब्द लास्ट का होगा, ठीक है। जांच मशीन होगी। जैसे लाठी चार्ज, लाठी हिंदी का शब्द है और चार्ज कैसा है, चार्ज इंग्लिश का शब्द है, ठीक है। एक और देख लो, एक और रह गया हमारा अंग्रेजी और फारसी, ठीक है, अंग्रेजी और फारसी, अंग्रेजी और फारसी, जो अंग्रेजी और फारसी भाषा से मिलके बने हुए। जैसे जेल खाना हो गया हमारा, जेल इंग्लिश इंग्लिश का शब्द है, ठीक है, और खाना फारसी। सीलबंद, शीलबंद। ठीक है दोस्तों, तो आज हमने कराया आपको क्या, आज हमने कराया आपको तत्सम और तद्भव। ठीक है दोस्तों, तो चलो एक बारी और नज़र देख लेते हैं। तत्सम शब्द और तद्भव शब्द भेद के आधार पर देखते हैं। ठीक है, अगर बनावट के आधार पर देखते हैं तो तीन तरह के शब्द, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। ठीक है, अगर उत्पत्ति के आधार पर देखें तो तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर। ठीक है, तत्सम भी दो तरह के होते हैं, एक परंपरागत जो सदियों से चले आ रहे हैं और एक निर्मित जो हमने बोल बोल के यूज कर लिए। ठीक है, तो तत्सम शब्द किसे कहते हैं? तत्सम शब्द जो दो शब्दों से मिलकर बने हुए हैं, तत्सम यानी कि उसके समान। ठीक है, जैसे धन, नारी, जलज। तत्सम मतलब कहने की बात यह है कि तत्सम वो शब्द है जो संस्कृत से सीधे हमने यूज किए हुए, ठीक है, संस्कृत के शब्द है। और तद्भव कौन से शब्द है? जो कई सारी भाषाओं से होके गुजरे हुए, ठीक है। तो देशज शब्द वो है जो अनादिकाल से यूज कर रहे हैं हम अपनी बोलचाल में, और विदेशी शब्द ऐसे हैं जो दूसरी भाषाओं से लिए गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये आज आपका तत्सम और तद्भव टॉपिक कंप्लीट हो गया। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। और दोस्तों अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे, आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है, थैंक यू.